पूरे दिन आपको किन किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशी फल मेश राशी कारिशेत्र में व्यर्थ वाद विवाद से बचें अनिता जगड़ा हो सकता है नौकरी में इस्थान परिवर्तन के योग हैं यात्रा में कीमती वस्तू का विशेश ध्यान रखें उपाई आज मंदर में दही दान करें और सफेज चंदन का तेलक लगाएं आप समाज में अपना इस्थान बनाने में सफल होंगे लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे उपाई आज पान खाने वाले लूगों को अत्वा पान लगाने वालों को कथे का दान करें मिथुन राशी नौकरी में उच्चा दिकारियों से निकटा का लाब मिलेगा कारिशेत्र में संघर्ष के बाद समस्याई सुलझेंगी सहकर्वियों के ओर से सहुगात्मक व्यभार बढ़ेगा व्यापार करने वाले लोगों को अचानक लाब भूने के योग बनेंगे उपाय आज किसी गरीव व्यक्ति को भोजन कराएं उनको वस्त्र दें धन देकर आशिरवाद लें करक राशी कारी शेत्र में अत्यधिक वेस्त रहेंगे कारी की अधिक्ता से मानसिक तनाव एवं चुर्चुडापन बनेगा आप अपनी कठोर वानी पर सयम रखें व्यापार में आय बढ़ाने के लिए मेहनत करेंगे उपाय गुरुवार को थोड़ी हल्दी पानी में डालकर स्नान करें सिंग राशी आपको उत्तम भोजन प्राप्थ होगा किसी महत्पपून कारी की बाधा दूर होगी यात्रा में नए मित्र बनेंगी राजनी तिक लाब मिलेगा उपाय शुद्ध चांदी शरीर पर धारन करें कन्या राशी बुद्धवार का दिन सुख लाब उन्नती प्रदायक रहेगा जब तक कारे पून हो जाए तब तक किसी से उसका खुलासा ना करें अपनी भावनाओं को सकरात्मक दिशा प्रदान करें उपाय आज अपने नौकरों एवं मजदूरों को वस्त्र भूजन एवं धन आदी दे कर उन्हें प्रसंद रखें तुला राशी आज का दिन लाब उन्नती कारक रहेगा किसी महत्वपून कारे में संघर्ष रहेगा सामाजिक शेत्र में नई जान पहचान बनेगी उपाय आज पिता का सम्मान करें श्री विश्णु जी की पूजा करें विश्यक राशी आज का दिन उतार चड़ाव युक्त रहेगा आज व्यापार में अधिक लाब उन्नती की योग हैं अपनी भावनाओं पर नियंत्रन रखें जल्दबाजी में कोई बड़ा निर्णय ना लें उपाय आज श्री राम चुरत मानस का पाठ करें अथवा करवाएं धनु राशी बुद्वार का दिन सामान ने सुक एवं लाबकारी रहेगा बनते-बनते कारियों में अर्चन आएगी सामाजिक मान प्रतिष्ठा की प्रती सजक रहने की आविश्यक्ता रहीगी क्रोथ से बचें सभी से ताल मेल युक्त व्याभाल बनाए रखें उपाय आज श्री हन्वान जी को गुलाब की माला तथा फल चड़ाएं मकर राशी कारिशेत्र में कोई महत्पून कारे जब तक पूरा ना हो जाए तब तक किसी से उसका खुलासा ना करें अपनी समस्याओं को अधिक ना बढ़ने दें समझदारी पूर्वक कारें निजी व्यविसाय करने वाले लोगों को अचानक लाब होने की संभावना रहेगी उपाय आज 28 मयूर के पंक से स्वेम का च्छार लगाएं अपने गद्दे की नीचे 21 मयूर के पंक रखें कुम्ब राशी नवीन व्यापार शुरू करना लाबदायक रहेगा व्यापार में नए सहयोगी बनेंगे नौकरी में मंचाह कारे करने को मिलेगा उपाय आज किसी की हर्त्या ना करें और ना कराएं मीन राशी लंबी दूरी की यात्रा करने से बचें यात्रा में चोट लग सकती है कारे शीत्र में किसी महत्वपून योजना की जिम्मेदारी मिलेगी जगडा मारपीट इन सब से आपकी छवी को धक्का लगेगा उपाय श्री हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते हैं ताकि वो अपनी दंचारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे है से न्यूस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाँ